हलो एवरिवन नीट बाइलोजी सिरीज में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सुनेडिम बाइलोजी क्लासेस और मैं सुभमतिवारी आज का टापिक है एनिमल सीमेट्री अगर आप फाइलम पढ़ रहे हैं तो आपको सीमेट्री की जानकारी जरूर होनी चाहिए सिमेट्री मीन्स दा आरेंजमेंट आफ बाडी पाउट्स इन्टू जियोमेट्रिकल डिजाइन्स सममित मतलब अंगों का अरेंजमेंट उनके ज्यामती ढंक से किया जाए माने उनको इस प्रकार से इस ढंक से ब्यवस्थित किया जाए काटा जाए कि वो बराबर कटें ज्यादा तर जन्तुओं में सिमेट्री पाई जाती है लेकिन अपवाद सरूप कुछ ऐसे भी जन्तु हैं जिनमें सिमेट्री नहीं होती मतलब वो किसी भी तरीके से बराबर भागों में नहीं काटे जा सकते तो ऐसे जन्तुओं को एसिमेट्रिकल जन्तु कहते हैं मुख्यता सिमेट्री चार प्रकार की होती है इस्फेरिकल सिमेट्री रेडियल सिमेट्री बाइ रेडियल सिमेट्री और बाइ लेटरल सिमेट्री spherical symmetry is found in animals whose body resembles a sphere नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसे जन्तु जो आकार में गोलाकार हो उनमें spherical symmetry होती है और इसमें बीच के center के किसी भी plane से काटने पर वो mirror image की तरह कटते हैं मतलब कटने वाले सभी बाग बराबर होते हैं इसके examples हैं वालवाक्स, हेलियो जोवा, रेडियो लेरिया यानि ये जन्तु में बहुत ही कम देखने को मिलता है radial symmetry, in radial symmetry body is in the form of a flat or tall cylinder radial symmetry वाले जन्तु भी लगभग गोलाकार ही होते हैं और ये इनके सरीर में एक center होता है उस center से अगर आप एक radii यानि त्रिज्या लेकर करके काटेंगे तो कटने वाला प्रत्य भाग बराबर होगा इसलिए से radial symmetry कहते हैं radial symmetry मुख्य रूप से cylindrata nideria और echino dermeta में भी पाया जाता है echino dermeta में भी का मतलब ये है कि इसके लार्वा में bilateral symmetry होती है जबकि जन्तुओं में radial symmetry होती है जैसे hydra, jellyfish, sea urchin biradial symmetry biradial symmetry is a variant form of radial symmetry as some part that is paired rather than radial ये भी लगभग radial symmetry जैसा ही है लेकिन इसमें एक त्रिज्या की बजाए paired मतलब जोडे के साथ काटा जाता है मतलब longitudinal axis से केवल दो planes पास होते है इसके examples है sea animals और sea walnuts bilateral symmetry ये सबसे ज़्यादा जन्तुओं में पाई जाती है bilateral symmetry applies to animals that can be divided along a median longitudinal plane into two mirrored portions, right and left halves इसको अच्छे से समझ लीजे क्योंकि यही सबसे ज़्यादा जरूरी symmetry है इसमें ये कहा जा रहा है कि जब किसी जन्तु को longitudinal axis से यानि कि उसके सरीर के बीच से काटा जाए तो उसके दो portions इस तरह से अलग होते हैं कि ऐसा लगता है जैसे दोनों mirror image हो फाईलम प्रोटो जोवा, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा और इकाइनो डर्मेटा के जन्तु को छोड़ करके सभी फाईलम में bilateral symmetry होती है आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप प्लीज कमेंट करें थेंक्यू